नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News. मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। रुख करेंगे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की कुछ बड़ी खबरों की ओर। बता दें, पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों से जनता परेशान है और इसी सवाल पर मध्य प्रदेश के मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा ने कहा कि जिंदगी में परेशानी ही सुख का आनंद देती है। जब तक एक भी परेशानी ना आए तो आनंद भी नहीं आता है। एक तरफ देश में महँगाई बहुत तेजी से बढ़ रही है, सभी महानगरों में पेट्रोल की कीमतें सौ रुपए प्रति लीटर को पार कर गई हैं, तो वहीं ऐसे में मंत्री महँगाई को लेकर अपनी दलीलें गिना रहे हैं। महँगाई पर सवाल पूछे जाने पर मध्य प्रदेश के उद्योग मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा ने दार्शनिक अंदाज में जवाब देते हुए वो नजर आए। बता दें, मध्य प्रदेश के मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा ने महँगाई पर दार्शनिक रूप अपनाते हुए शनिवार को कहा है कि जिंदगी में परेशानी ही सुख का आनंद देती है। जब तक एक भी परेशानी नहीं आए तो सुख का आनंद भी नहीं आता है। महँगाई कम नहीं कर पाने के लिए मोदी सरकार की नीति की विफलता के सवाल पर सकलेचा ने यह कहा है कि यह आप जैसे लोगों की सोच हो सकती है जो अफवाहों को फैला रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस को पोलियो का टीका लगाने में 40 साल लग गए, लेकिन मोदी ने एक साल में ही, एक साल के अंदर देश में कोविड 19 टीके का निर्माण और जनता को लगाने का काम दोनों ही शुरू कर दिया। ऐसे में छतरपुर जिले के प्रभारी मंत्री सकलेचा यहां कुछ कार्यक्रमों में हिस्सा लेने पहुँचे थे, जिस दौरान मीडिया से बात करते हुए उन्होंने इस तरह का बयान दिया है। तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में एक सरकारी इंजीनियर के घर पर छापे में करोड़ों की संपत्ति का खुलासा हुआ है। बता दें, पीडब्ल्यूडी के इंजीनियर के घर ईओडब्ल्यू ने छापा मारा है, तो वहीं उसके पास चार करोड़ का बंगला, पांच किलो चांदी, तीन दशमलव पांच लाख रुपए नगद और करोड़ों की अन्य संपत्तियों का खुलासा किया गया है। बता दें, प्रदेश में हाल ही के कुछ दिनों में इस तरह के कई मामले सामने आए हैं जहां पर आय से अधिक संपत्ति अधिकारियों के पास से बरामद की गई है। जब मामूली आमदनी वाले सरकारी अफसरों के पास अब अकूत संपत्ति होने का ये मामला सामने आया है। इसी बीच आपको बता दें, ईओडब्ल्यू की टीम ने ग्वालियर के डीबी सिटी में रहने वाले पीडब्ल्यूडी के इंजीनियर रविंद्र सिंह कुशवाहा के घर छापेमारी की है, जिसमें अकूत संपत्ति का खुलासा किया गया।
बताते चले कि इंजीनियर के ग्वालियर स्थित बंगले की कीमत चार करोड़ रुपए है और इसी के साथ ही भोपाल और ग्वालियर में भी उनके फ्लैट्स हैं। शुरुआती जाँच में साढ़े तीन लाख रुपए नकदी, करीब 250 ग्राम सोने के जेवरात और पांच किलो चांदी और बड़ी मात्रा में प्रॉपर्टी के कागजात बरामद किए गए हैं। फिलहाल आगे की जांच भी की जा रही है और छापेमारी जारी है। तो वहीं मध्य प्रदेश में मानसून का इंतजार अब खत्म हो गया है। आखिरकार शनिवार को एक्टिव मानसून भोपाल पहुंच गया और दोपहर साढ़े तीन बजे के बाद से ही झमाझम बारिश भी शुरू हो गई है, जिससे गर्मी और उमस से लोगों को बड़ी राहत मिली है। शुक्रवार रात में भी बारिश हुई और इसी के साथ ही सुबह से ही धूप खिली रही थी। इसी के साथ ही बता दें कि मौसम केंद्र भोपाल की माने तो मध्य प्रदेश में 17 जुलाई तक तेज बारिश होने के आसार हैं और इस बार मानसून ने जून के दूसरे हफ्ते में ही मध्य प्रदेश में आमद दे दी है। शुरुआती कुछ दिन तक पूरे प्रदेश में मानसून छा गया, लेकिन इसके बाद बारिश नहीं हुई। लेकिन अब बंगाल की खाड़ी से सिस्टम बनने से भोपाल, इंदौर जैसे समेत पूरे कई प्रदेश में तेज बारिश होने के आसार जताए जा रहे हैं। मौसम केंद्र भोपाल के वैज्ञानिक पी के साहा ने बताया है कि अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में नमी आ रही है और वहीं नॉर्थ वेस्ट राजस्थान से बंगाल की खाड़ी तक ट्रैफिक लाइन जा रही है। इससे मध्य प्रदेश में 17 जुलाई तक अच्छी बरसात होने की संभावना है।